कुछ स्वादिश्ठे बनाना तो पने रस्पीस डॉट कॉम पे जरूर है आना लालची मटन वाला शामपुर नाम के गाउ में असलम नाम का एक आदमी रहा करता था उसका गाउ में मटन का दुकान था असलम घर में अपनी मा के साथ रहा करता था उसने घर में बहुत सारी बकरिया पालके रखी थी जिनकी देखभाल उसकी मा करती थी असलम का धंदा बहुत अच्छा चल रहा था और उसी कारण से उसके मन में अब लालच आ गया था वो ग्रहकों के साथ अच्छी तरह से व्यवहार भी नहीं कर रहा था ऐसे ही एक दिन उसके दुकान पर एक बुढ़ा आदमी आया अरे असलम मुझे एक किलो मटन चाहिए था बेटा अरे चाचा आप ले जाएए आपका ही तो दुकान है अरे बेटा मेरे घर महमान आने वाले है इसलिए मुझे एक किलो मटन चाहिए था मगर मेरे पास पैसे नहीं है बेटा चाचा मैं पैसों के बिना कोई काम नहीं करता आपको तो पता ही है न हाँ बेटा मुझे पता है मगर मेरे पास अभी पैसे नहीं है मैं कल या परसो तुम्हें दे दूँगा चाचा मैं तुम पे विश्वास कैसे कर लू बेटा तुम्हारा मुझ पर विश्वास नहीं है तो ये लो, ये मेरे हाथ की अंगोठी तुम्हारे पास रख लो जब तक मैं तुमको पैसे वापस नहीं करूंगा तब तक ये अंगोठी तुम तुम्हारे पास ही रखो ठीक है चाचा, ये लो आपका मतन जब तक आप पैसे नहीं लाएंगे आपकी ये अंगोठी मेरे पास रहेगी हाँ बेटा बुढ़ा अदमी वहाँ से चला जाता है असलम हर रोज किसी ना किसी को अपनी दुकान में कम मतन देकर उसे फसाता था उसका धंदा बहुत अच्छे से चलने लगा था ऐसे ही एक दिन उसकी दुकान पर एक छोटा लड़का आया चाचा मेरी माने मुझे आपके आपके याँ से एक किलो मतन लाने भेजा है अभी देता हूँ बेटे इतने दिनों से तुम दुकान पर नहीं आये हाँ चाचा हम गाओ गए थे अच्छा उस लड़के के साथ बाते करते करते असलम ने उसके मतन में से थोड़ा सा मतन कम करवा दिया उस छोटे लड़के को इस बात का पता भी नहीं चला ये लो तुम्हारा मतन ऐसे ही बहुत दिन बीच जाते है अब असलम अपने काम में बहुत माहिर हो जाता है ये बात लोगों को समझ नहीं आ रही थी और इधर असलम का धंदा बहुत अच्छे से चल रहा था ऐसे ही एक दिन उसके दुकान पर उनके गाओ के एक बहुत अमीर आदमी रामदास का नोकर मटन की ओरडर देने आया अरे असलम हमारे मालिक के घर बहुत बड़ी पार्टी रखी हुई है उसके लिए हमें 40 किलो मटन चाहिए क्या मिल सकेगा हाँ हाँ भाई क्यों नहीं मिलेगा अरे मैंने सब दुकानों में जाकर देखा मगर मुझे हितना सारा मटन कोई नहीं दे सकता मेरे तुम्हारा नाम सुना और तुम्हारे पास चला आया भाई आप बिल्कुल सही जगा पर आये हो आपको जितना मटन चाहिए उतना मैं दूंगा बस किस दिन और कब चाहिए मुझे बता दो परसो के दिन सुबा ही चाहिए ठीक है मिल जाएगा आपको आप आपका पता मुझे लिख कर दो नोकर ने अपने मालिक का कार्ड उसको दिया ये लो इस जगह टाइम से पहुच जाना और ये तुम्हारा एडवांस बाकी के पैसे मटन लाने के बाद दे दूँगा ठीक है भाई मैं टाइम से पहुचा दूँगा अब वो नोकर वहाँ से चला गया असलम बहुत खुश हो गया और ये खुश खबर घर जाकर उसने अपने मा से बताई एरे मा मैं आज बहुत खुश हूँ मुझे एक बहुत बड़ा मटन का ओरडर मिला है मुझे 40 किलो मटन पहुचाना है ये तो बहुत अच्छी बात है अब तयारी में लग जाओ हाँ मा दो दिनों बाद सुबा ही उठकर असलम सारा मटन काट कर रखता है उसे नापने लगता है और उस 40 किलो मटन से 5 किलो मटन बाजू में निकाल कर रखता है अब सिर्फ 35 किलो मटन बज गया था मैंने आज तक इतने सारे जोल किये है मगर किसी को कुछ पता नहीं चला क्यों ना इस बार थोड़ा बड़ा जोल कर दू अब असलम मटन लेकर उस नोकर ने दे हुए पते पर चला गया रे अच्छा हुआ जल्दी लेकर आए हाँ जी लेकर आया आपने जल्दी बोला था ना इसलिए देर नहीं की यही रुको मैं मालिक से तुम्हारे बचे हुए पैसे लेकर आता हूँ जी असलम वहां खड़ा रहता है और नोकर अंदर जाकर मालिक से बचे हुए पैसे लेकर आता है ये लो भाई तुम्हारे पैसे धन्यवाद भाई ऐसा कहकर असलम वहां से चला जाता है अब रात हो जाती है और उस मालिक के घर कारेकरम शुरू होता है बहुत सारे महमान आते है लेकिन जब खाने की बारी आती है अब तक तो हमारे किसी भी कारेकरम में किसी चीज़ की कमी नहीं पड़ी थी इस बार मटन के से कम पड़ गया पिछली बार तो इतना सारा बज गया था अब की बार कम पड़ गया हाँ मालिक ये बात तो सच है इस बात का पता तो करना ही पड़ेगा 40 किलो मटन मंगवाया था और थोड़े ही लोगों ने खाया मटन की सबजी किसने बनाई उसको बुलाओ नौकर जाकर रसोया को बुला कर लाता है साहब आपने बुलाया साहब हमेशा मटन बराबर रहता है लेकिन इस बार मटन थोड़ा कम था इसलिए सबजी भी थोड़ी कम ही बनी थी सुन्दर तुमने कितना मटन मंगवाया था मालिक मैंने तो 40 किलो ही मंगवाया था हमेशा की तरह तो फिर कम कैसे पढ़ गया उस मटन वाली को बुलाओ उसने ही कम मटन दिया हुगा कुछ ना कुछ गड़बढ है अब नोकर असलम को बुला कर लाता है जी साहब आपने मुझे बुलाया तुमने हमारे यहाँ मटन दिया था रसोया बोल रहा है कि तुमने कम मटन दिया है हमने तो तुमसे 40 किलो मंगवाया था तुमने कितना मटन दिया है सच सच बताओ जूट बोलोगे तो पच्चताओगे ये सब सुनकर असलम चुप चाप खड़ा रहता है उसे पता चल गया था कि अगर अब वो जूट बोलेगा तो वो पकड़ा जाएगा सहाब मुझसे गल्ती होगी मुझे माफ कर दीजिये आइंदा से ऐसी गल्ती नहीं होगी सहाब हमारे यहाँ ऐसी गल्ती करने से पहले लोग सौ बार सोचते है मगर तुमने लालच में आकर यह सब किया तुम्हें इसकी सजाद जरूर दूंगा रामदास पुलीस को फोन लगा कर उन्हें बुला लेता है और असलम को उनके हवा लेकर देता है इस कहानी से हमें ये सिख मिलती है कि हमें लालच के चलते किसी को फसाना नहीं चाहिए क्यूकि उसका अंध हमेचा बुरा ही होता है केशवपूर नाम के गाउ में एक सरीता नाम की विध्वा औरत रहा करती थी उसका एक बेटा था जिसका नाम था शिवा शिवा बहुत ही मासूम था अपनी मा से बहुत प्यार करता था उनके हालात बहुत गरीब होने के कारण वो लोग कोई त्योहर तक नहीं मना पाते थे सरीता घर घर जाकर लोगों के यहां काम करती थी ऐसे ही एक दिन मा तुम हमेशा काम करती हो मेरे लिए तुम्हें वक्त ही नहीं मिलता नहीं मेरे बच्चे अगर मैं काम नहीं करूंगी तो हम खाना क्या खाएंगे हाँ मा तुम सही क्या रही हो मैं बड़ा होकर नोकरी करूंगा और तब तुम्हें काम करने की कोई ज़रूत नहीं पड़ेगी मा हाँ मेरे बेटे सरीता अपने बेटे को गले लगा लेती है और अपने काम में लग जाती है शिवा अपने मा की हर तरह से मदद कर दिया करता था वो स्कूल जाकर बहुत पढ़ाई करता था और उसकी मेहनत भी रंग लाया करती थी वो स्कूल में हर साल अवल आया करता था जिस वज़े से स्कूल की तरब से उसे स्कॉलर्शिप मिला करती थी और उसी स्कॉलर्शिप से उसकी पढ़ाई चल रही थी स्कूल के बाद शिवा अपने मा के साथ काम पर जाता था उसे पढ़ाई का इतना शौक था कि उसे जहाँ जो कुछ मिले वो पढ़ाई शुरू कर देता और इसी वज़े से उसकी जनरल नौलेज बहुत अच्छी बन गई थी ऐसे ही एक दिन वो अपनी मा के साथ हरी प्रसाज जी के घर गया सरीता वहाँ से काम करने चली जाती है शिवा वही हॉल में बैटकर एक न्यूस पेपर लेकर पढ़ने लगता है तभी हरी प्रसाज जी की लड़की शमा वहाँ आती है और शिवा को देखकर उसे बोलती है ए तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैं यहाँ मेरी मा के साथ आया हूँ अच्छा? मगर तुम्हें मेरे घर में इस पेपर को किसने हाथ लगाने बोला? यह मेरा है, समझे? अरे मैं इसे सिर्फ पढ़ रहा हूँ, मैंने इसे कुछ नहीं किया अच्छा? मेरे घर में आकर मुझसे ही छगड़ा कर रहे हो? पिता जी, पिता जी उसकी आवाज सुनकर हरी प्रसाद बाहर आते है क्या हुआ है मेरी बच्ची? क्यों आवाज लगा रही हो? पिता जी, यह देखो मेरे घर में आकर मेरा नियूस पेपर पढ़ रहा है और मैंने पूछा तो बोलता है कि मैंने कुछ नहीं किया ए लड़के, तुम यहाँ कैसे आए? किसके साथ आये हो? मैं मेरी मा के साथ आया हो यह सब बाते सुनकर सरीता भी हॉल में आ गई यही उसके लिए ठीक होगा सरीता अपने बेटे शिवा को लेकर वहाँ से चली जाती है कुछ दिनों बाद शिवा के स्कूल में रिजल्ट आता है उनकी पांचवी कक्षा में शिवा अवल आया था और हरी प्रसाद की बेटी तीसरे नंबर से पास हुई थी उसी दिन सरीता अपने बेटे को लेकर हरी प्रसाद के घर काम करने गई बेटा इधर किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाना आज में जल्दी काम खतम करके आऊंगी ठीक है? हा मा मैं किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाऊंगा मैं काम खतम करके आती हूँ ऐसा कहकर सरीता वहाँ से चली गई शिवा चुपचाफ वहाँ एक कोने में खड़ा रहा कुछ देर बाद शमा के कुछ दोस्त उसके घर आये सब लोग हसी मजाग करने लगे और शमा का स्कूल में तिसरा नंबर आने की वज़े से शमा ने एक केक काटा आओ दोस्तो चलो मिलकर हम केक कट करते है शमा और उसके सारे दोस्त केक खाने लगे कोने में खड़ा शिवा ये सब देख रहा था तभी उसकी मा काम खतम करके वहाँ आई चले बेटा गर बहुत देर हो रही है मा मुझे भी केक चाहिए चलो बेटा ये केक हमारे लिए नहीं है मगर मा उन्हों में तो वो केक कुट्टे को भी खिलाया मगर मुझे एक टुकडा भी नहीं दिया नहीं मेरे बच्चे जब मेरे पास पैसे आ जाएंगे तब मैं खुद मेरे बच्चे को केक खरिद कर दूँगी सच में मा हाँ मेरे बेटे चलो बगर हाँ मा अब शिवा और सरीता घर जाने के लिए निकलते है घर जाते जाते रास्ते में एक छोटा बच्चा सरीता के पास आता है और उसे कहता है माजी आप एक लौट्री का टिकट ले लीजे ना सरिता उस बच्चे को एक रुपया देकर उससे वो टिकट खरीद लेती है और शिवा और सरिता घर जाते है घर जाकर सरिता उस टिकट को भगवान के सामने रखती है और घर के काम करने लग जाती है शिवा मनही मन भगवान से प्रार्थना करता है दूसरे दिन सरीता अपने घर के काम खतम करके शिवा को लेकर फिर से हरी प्रसाद के घर जाती है उस दिन भी शिवा की नजर एक न्यूस पेपर पर पड़ती है लेकिन उसे पिछली बार का किस्सा याद था इसलिए वो चुपचा पे कोने में खड़ा हो गया तभी हरी प्रसाद की बेटी शमा वहा आई और उससे कहा शमा सोफे पे बैटकर न्यूस पेपर पड़ने लगी तभी उसकी नजर एक लोटरी के टिकट पर गई और उसने अपने पिताजी से कहा पिताजी मैंने आपसे कहा था ना कि कल एक लोटरी का टिकट ले लो मगर आपने नहीं लिया देखो वन वन टू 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 त्री नंबर को लोटरी लगी है पिताजी अच्छा बाबा कल ले कर दूँगा ठीक है जी पिताजी ऐसा कहकर शमा न्यूस पेपर पढ़ने में वैस्त हो गई तभी शिवा ने अपने साथ लाया वो लोटरी का टिकट निकाला और उस पर जो नंबर था वो देखा और उसे वही नंबर दिखाई दिया जो उस न्यूस पेपर में था उसने तुरंट अपनी माँ खो आवाज लगाई मा, मा जल्दी इदे रहो शिवा की आवाज सुनकर सरीता जल्दी जल्दी बाहर आ गई उसने शिवा के हाथ में वो लोटरी का टिकट देखा और कहा अरे क्या हुआ है शिवा, ऐसे आवाज क्यों दी बेटा अरे मा, हमें लोटरी का टिकट लगा है अब तुम्हें काम करने की कोई जरुवत नहीं क्या शिवा, ये सच है? हाँ मा, ये सच है और अब हमें किसी अमीरों के यहाँ नोकरी भी नहीं करने पड़ेगी चलो मा यहाँ से अहाँ चलो, पेट जी, मैं आती हूँ ऐसा खहकर सरीता और उसका बेटा शिवा वहाँ से चले जाते है शमा और हरी प्रसाद उन दोनों की ओर देखते ही रहते है उन लोटरी के पैसों की मदद से सरीता एक अच्छा घर बनवा लेती है अपने बेटे शिवा की सारी जरूरते पूरी करती है उसे उसका मन चाहा केक भी खिलाती है अब सरीता को काम करने की कोई जरूरत नहीं बची और वो अपने बेटे के साथ हसी खुशी रहने लगी इस कहानी से हमें ये सिख मिलती है कि हमें किसी की गरीबी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए सब को सम्मान देना चाहिए शामलपुर नाम के गाउ में सुहानी नाम के एक लड़की अपने मा, बाप और भाई के साथ रहती थी गाउ के सारे लोग उसके पिता समर सिंग और माता लक्षमी देवी का बहुत आदर किया करते थे उनकी खेती थी और उनका बेटा शाम खेती में बहुत महनत किया करता था लेकिन वो बहुत गमंडी था उसे अपने आप पर बहुत गर्व था उसे लगता था कि वो अकेला ही घर में कमाता है सुहानी घर में छोटी होने के कारण कुछ नहीं बोलती थी मगर उससे जितना होपाय उतना काम किया करती थी अपने माबाप की सेवा करती थी ऐसे ही एक दिन गाव के कुछ लोग समर सिंग के साथ बाते कर रहे थे अरे भाई समर सिंग कितने दिन अपने बेटी को घर में कवारी बिठा कर रखेगा उसका ब्या नहीं करना क्या अरे करना है ना भाई बस कोई धंका रिष्टा मिल जाए फिर सुहानी के हाथ पीले करवा दूंगा हाँ भाई वो भी सही है फिकर मत कर हम है ना हम ढूंडेंगे तुम्हारे लड़की के लिए रिष्टा धन्यवाद भाईयो आफ हो तो मुझे किसी बात की चिंता नहीं समर सिंग मन ही मन सोचता है मेरे गाउ के लोग कितने अच्छे है मेरी आधी चिंता तो ऐसे ही मिटा दी मैं बड़ा खुश नसीब हो कि इस गाउ में पैदा हुआ अब समर सिंग घर पहुचता है और घर जाकर अपनी पतनी से कहता है लक्ष्मी सुनती हो जरा बाहर आओ तुमसे कुछ बात करनी है जी क्या हुआ है आपने आवाज लगाई क्या बात है अरे लक्ष्मी मैं सोच रहा हूँ कि अपने सुहानी के हाथ पिले कर दू क्या कहती हो जी आपने सोचा है तो ठीक ही होगा कुछ दिनों बात सुहानी के लिए एक अच्छा रिष्टा आता है सर्पन जी ये बात बताने के लिए समर सिंग के घर जाते है समर सिंग जी आपकी बेटी सुहानी के लिए मुझे एक अच्छा रिष्टा मिला है अगर आपकी अनुमती हो तो मैं बात आगे बढ़ाओ रे ये तो बहुत अच्छी बात है सर्पन जी आप रिष्टा लेकर आये हो तो अच्छा ही होगा तो मैं लड़के वालों को देखने के लिए बुलवा लू हाँ सर्पन जी बुलवा लीजिए हम कल ही मुझे दिखाई करेंगे अप लड़के वालों को बोल दीजिएगा अगले ही दिन मुझे दिखाई का कार्यक्रम होता है लड़के वालों को सुहानी बहुत पसंद आती है उन लोगों की हा सुनकर समर सिंग अपनी बेटी की शादी करवा देता है शादी होने के बाद सुहानी अपने ससुराल चली जाती है उसका सुभाव देखकर ससुराल वाले बहुत खुश है सुहानी कुछ ही दिनों में घर के कामों में माहिर बन जाती है मगर उसकी ये खुशया बहुत दिन तक टिक नहीं पाती उसकी जिन्दिगी में एक बहुत बड़ा तूफान आता है शादी के कुछ दिन बाद ही उसका पती एक हाथसे में मारा जाता है सुहानी के जिंदगी में अंधेरा चा जाता है कुछ दिन ससुराल रहने के बाद वो अपने माई के चली आती है लेकिन उसके भाई शाम को ये बात पसंद नहीं आती मा, ये सुहानी हमारे घर कितने दिन रहने वाली है इसे उसके ससुराल जाना चाहिए अरे, तुमें क्या तकलीफ है इस घर पर जितना हब तुम्हारा है उतना ही सुहानी का भी है समझे अच्छा, तो इस घर में अब उसका भी हक है उसके ससुराल में उसका कोई हक नहीं क्या मा, मेरी वज़े से आप लोग जगड़ा मत किया करो अगर मेरी वज़े से घर वालों को तकलीफ हो रही है तो मैं यहां से चली जाती हूँ हाँ, वही सही होगा तुम्हारे लिए भी और हमारे लिए भी समझी? सुहानी, तुम्हारी वज़े से हमारे घर में कोई तकलीफ नहीं हो रही है अगर किसी को तकलिफ हो रही है तो वो इस घर से बाहर निकल जाए कबसे मैं ये विवात सुन रहा हूँ क्या चल रहा है शाम तुम क्या बात कर रहे हो तुम्हें पता भी है हाँ पिता जी सब पता है मुझे मेरा हिस्सा चाहिए बाके का आप देख लो और इस करम जली सुहानी के भाग्य में रोना ही लिखा है वो रोती रहे मुझे क्या मैं किसी पर निर्भर नहीं हूँ अप मेरी चिंता मत करो मैं मेरा देख लूंगी ऐसा कहके सुहानी वहाँ से चली जाती है कल ही मैं पंचायद बुलवा कर घर के दो बटवारे करता हूँ हर रोज का टेंशन तो नहीं रहेगा वही सही रहेगा अगले ही दिन समर सिंग पंचायद के कुछ लोगों को और सरपन जी को घर पे बुलाते है सरपन जी मुझे मेरा हिस्सा चाहिए देखा सरपन जी कैसे बात करता है अरे शाम इस उम्र में घर का बटवारा अच्छा नहीं लगता एक बार फिर से सोच लो सरपन जी मैं अपना निर्णाय ले चुका हूँ आप घर का बटवारा कर दीजिए जिस बेटे को बात करने की तमीज नहीं उससे मैं और क्या आप एक्षा करू सरपन जी आप बटवारा कर दीजिए ये रोज रोज की जिग जिग मुझे नहीं सही जाती सरपन जी घर का बटवारा कर देते है और अब शाम और उसके माता-पिता अलग-अलग रहने लगे अब सुहानी खेतों में बहुत मेहनत करने लगी और उसके साथ-साथ अपने माता-पिता का अच्छे से खयाल रखने लगी ये सब देखकर शाम बहुत जलने लगा था सुहानी, कितना करेगी बेटी हमारे लिए? बेटी, तुमने हमारे भाग खोल दिये है तुम्हारी जैसी बेटी मिलने को भी भाग लगते है ऐसे ही कुछ साल बीच जाते है सुहानी अपना काम और अपने माता-पिता की सेवा जारी रखती है इस कहानी में आगे क्या होता है ये जानने के लिए पाट्टू का इंतिजार कीजिए सुहानी अप गाव के खेतों में काम कर खूब मेहनत करने लगी उसने अपने पूरे घर का जिम्मा अपने सिर पर उठा लिया और अपने मा पिताजी को पूरा आराम दिया वे दोनों अप घर पे ही रहने लगे ऐसे ही एक दिन अजी हमारी सुहानी सोना है सोना जो कितना भी खिसे खरा का खरा रहता है हम तो सच में बहुत पुन्यवान है हाँ तुम सच कह रही हो आज तक हम समझते थे कि हमारा बेटा शाम ही हमारे घर का दीपक है हमारे घर का नाम रोशन करेगा मगर जिसे हमने घर का दीपक समझा था वही घर का भेदी बन गया और जिस लड़की को हमने कलंग समझा था वो हमारा नाम रोशन कर रही है हाँ आप सच कह रहे हो हमारे सच में भाब खुल गए चलो हम उसके लिए आज खाना पकाते है आज हम मिलकर खाना बनाएंगे हाँ आज हम दोनों मिलकर खाना बनाते है समर सिंग और लक्षमी मिलकर खाना बनाते है और सुहानी का इंतजार करने लगते है शाम के समय सुहानी घर पर आती है घर में खाना तयार देख वो मा से कहती है मा, मैंने तुमसे कितनी बार बोला है कि काम मत किया करो मैं काम कर लूगे ना, तुम क्यों तकलीफ उटाती हो? अरे वेटा, इसमें तकलीफ कैसी? सब लोग खाना खा लेते है सुहानी घर के सारे काम खतम करके सो जाती है अगले दिन सुबा जल्द ही उठकर वो अपना सारा काम कर लेती है थोड़ी देर बाद उसके मा को भी उठा देती है उसके बाद वो अपने पिताजी को उठाने के लिए उनके पास गई पिताजी, सुबे हो गई है, आपको उठना नहीं है क्या? अरे हाँ, उठना चाहता हूँ, मगर आज बहुत ठकान लग रही है बुखार भी है थोड़ा, आराम कर लेता हूँ अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है, तो हम अस्पताल में चलते है आज आराम करके देखता हूँ, बाद में देखेंगे, तुम जाओ अपने काम पर जाओ सुहानी घर से काम के लिए निकल गई, लेकिन यहाँ समर सिंग का बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा लक्षमी ने एक बच्चे को सुहानी को घर बुलाने के लिए भेजा सुहानी दीदी, काका को बहुत तेज बुखार आया है, तुम्हें घर पर बुलाया है अच्छा, तुम चलो, मैं आती हूँ ये बात सुनकर सुहानी दोड़ी दोड़ी घर चली आती है, धर आकर अपने पिताजी की हालत देखकर वो वहाँ से सीधे सर्पंजी के पास चली जाती है सर्पंज काका, मुझे आपसे ज़रा काम है हाँ, बोलो सुहानी बेटी, क्या बात है? काका, पिताजी को बहुत तेज बुकार है, आप मेरे साथ घर चलिए, हम उन्हें अच्छा अस्पताल में लेकर जाएंगे ठीक है ठीक है, चलो बेटी, सर्पंजी सुहानी के साथ उसके घर आते है अरे सुहानी, इनका बदन तो बहुत गर्म है, हमें इन्हें अस्पताल लेकर जाना पड़ेगा सर्पंजी गाउ में फोन करके गाड़ी बुलवा लेते है, और समर सिंग को अस्पताल लेकर जाते है सुहानी भी उनके साथ चली जाती है, अस्पताल में डॉक्टर समर सिंग को देखते है इनको मैं कुछ दवाया लिखके देता हूँ, उनसे इन्हें आराम पड़ जाएगा, अब आप इन्हें घर पे लेकर जाओ धन्यवाद डॉक्टर साब सुहानी उसके पिताजे और सरपंजी के साथ घर आती है, सुहानी अपने पिताजे को खाना खिला कर दवाया देती है, एक दो दिन ऐसे ही निकल जाते है, मगर समर सिंग पर उन दवायों का कोई असर नहीं होता सुहानी फिर एक बार डॉक्टर को घर बुलाती है जी इन पे अब दवायों का कोई असर नहीं हो रहा, अब आप इन पर जादा खर्चा मत कीजिए, इनकी उम्र हो गई है, इन पर दवायों का जादा असर नहीं होगा मैं वही बोल रहा हूँ जो समर सिंग जी का शरीर बता रहा है, ये बात सुनकर लक्षमी रोने लगती है, डॉक्टर वहाँ से चले जाते है, और अब सुहानी बहुत सोच में पड़ जाती है, मगर उसे उसका फर्ज निभाना था, वो थोड़े थोड़े करके पैसे जमा क करने लगी, समर सिंग की तबियत में कोई सुधार नहीं आया, ऐसे ही एक दिन उनकी हालत बहुत खराब हो गई, सुहानी बिटा, सरपन जी को बुला कर लाओ, जी पिता जी, अब भी बुला कर लाती हूँ, सुहानी सरपन जी को अपने घर ले आती है, अरे बोलो ना समर सि तुमने बुलाया, सरपन जी, मेरे जाने के बाद मेरे परिवार की जिम्मेदारी आप की है, मेरी सुहानी का खयाल रखना, अरे सुहानी तो मेरी भी बिटिया है, जब तक मुझ में जान है तब तक मैं उसका ध्यान रखूँगा, तो चिंता मत कर, सरपन जी की ये बात सु पिता के जाने के बाद सुहानी बहुत अकेली पड़ गई तेरे उसकी मा लक्षमी भी बीमार होने लगी वो खाना भी नहीं खा रही थी ऐसे ही एक दिन सुहानी ने अपनी मा से कहा अरे मा खाना तो अच्छी तरह से खाया करो नहीं तो और बीमार पड़ जाओगी अरे और जीकर करना भी क्या है तुम्हें देखके ही जी रही हूँ ऐसे ही कुछ दिन बीद गए एक दिन सुभा सुहानी उठकर काम करने में जुड़ गई और काम खतम करने के बाद अपने मा को उठाने के लिए गई लेकिन उसकी मा दुनिया से चल बसी थी सुहानी ने सर्पनजी की मदद से अपनी मा का अंतिम विधी किया ऐसे ही कुछ दिन बीद गए और एक दिन सुहानी सर्पनजी के पैसे चुकाने के लिए दिन रात मेहनत करने लगी बेटी कुल मिलाकर लगभग पाच हजार हुए होंगे ठीक है मैं आपकी पाई पाई चुका दूंगी सुहानी सर्पनजी के पैसे चुकाने के लिए दिन रात मेहनत करने लगी अंत में जैसे तैसे करके उसने पाच हजार रुपे जमा कर लिए वो पैसे लेकर वो सर्पनजी के पास आई सर्पनजी आज से मैं आपके पैसों के रुण से मुक्त हो जाऊंगी हाँ सुहानी सुहानी बेटी एक बात मानोगी मेरी सर्पनजी ने सुहानी की शादी बड़े धूमधाम से कर दी और अब सुहानी अपने नए ससुराल में हसी खुशी अपना जीवन विथित करने लगी इस कहानी से हमें ये सिख मिलती है कि चाहे स्थ्री हो या पुरुश अगर सही अउसर मिले तो हर कोई अपने जिम्मेदारी बखुबी निभा सकता है